हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका मेरी चैनल पर। आज मैं लाई हूँ अमेज़ोन की कुछ नई प्रोडक्ट्स जो दिवाली ऑफर में आपको बड़े ही सस्ते दामों में मिल रही है। तो जल्दी करिए, शॉपिंग करिए। इन सभी प्रोडक्टों की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो चलिए फिर देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मेरी पहली प्रोडक्ट है ये चॉपर, जिस पर आप कुछ भी चॉप कर सकते हो बस प्रेस करके। इसे पहला तो आप कोई भी तरह की ग्रीन सब्जी हो तो इसे सुखा सकते हो। दूसरा आता है ये ब्लेड, जिसमें आप टमाटर हो गए या फिर प्याज हो गए, कुछ भी महीन चॉप कर सकते हो। तीसरी आती है ये प्लेट, जिसे आप अंडा वगैरह इस तरह से क्रश कर सकते हो। चौथा इसमें इस तरह से ब्लेड भी आती है सेट करने के लिए, जिसमें आप स्लाइस वगैरह हो गया हो या फिर ऐसा कटिंग हो, जो मूली वगैरह गाजर वगैरह को अच्छे से क्रश कर देता है। पोटैटो को भी इस तरह से स्टैंड में डालकर क्रश किया जा सकता है। अब इसके बाद नेक्स्ट है ये कॉर्न टूल्स, जिसमें आप कॉर्न को अच्छी तरह से कॉर्न के दाने इस तरह से निकाल सकते हो। मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा, बिल्कुल आसानी रहेगी, कॉर्न के दाने इधर उधर भी नहीं फैलेंगे। तो ये मिल जा रहा है इस वक्त अमेज़ोन पर बड़े ही सस्ते दामों में। जल्दी कीजिए, खरीद लीजिए। अब इसके बाद की नेक्स्ट आइटम है वेजिटेबल वगैरह हो तो उसे धोने के लिए ये बास्केट है। टू लेयर्स में ये बास्केट है। दूसरे लेयर्स में इसके हैंडल आता है, इसलिए आप पकड़ के कोई भी चीज़ अच्छे से वॉश कर सकते हो। एक तरफ से पानी निकल आएगा। इसके बाद एक इसमें स्टैंड आता है, जिसमें आप तरह तरह के कटिंग भी कर सकते हो, वेजिटेबल के हो या फिर कुछ भी सब्जी वगैरह, प्याज वगैरह इस स्लाइस में कटिंग कर सकते हो। इस, इसमें छः ब्लेड आती है, इसलिए छः प्रकार के कटिंग होते हैं। अब इसके बाद ये है ग्लव्स, जो स्पेशल ग्लव्स है। इसमें आप बर्तन वगैरह भी साफ कर सकते हो, स्टोव, प्लेटफॉर्म वगैरह, फ्रूट वगैरह भी घिस कर साफ कर सकते हो। और इसे एक बार गर्म पानी में डुबो दो, ये वॉश करना बिल्कुल आसान रहेगा, इसकी सारी गंदगी साफ हो जाएगी। ये भी मैंने अमेज़ोन से लिंक ली हुई है, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो मुझे ये अच्छा लगा। अब इसके बाद नेक्स्ट है ये चॉपर, जिस पर आप हैंड पर प्रेस करके कुछ भी कटिंग कर सकते हो, अदरक हो या फिर टमाटर, प्याज, लहसुन, काली मिर्च वगैरह कुछ भी कट कर सकते हो। बस इसे प्रेस ही करना होता है, इसमें एक ब्लेड आती है, इसलिए महीन पिस जाएगा और इसे वॉश करने में बिल्कुल आसानी रहेगी। बस निकालो और ऐसे इसकी ब्लेड को साफ कर लो। अब नेक्स्ट है ये कंटेनर, जिसमें आप कुछ डाले वगैरह या फिर अखरोट हो गया, ड्राई फ्रूट वगैरह इसमें आप स्टोर कर सकते हो। इसका ढक्कन एयर टाइट आता है। ढक्कन में एक बिल्कुल दूसरा छोटू सा ढक्कन आता है, जिसमें से आप चीज़ें वगैरह निकाल सकते हो।
और आपके ये फ्रीज में भी चलेगा और बाहर भी इसका बहुत ही अच्छा लुक आएगा। इसको Transparent बॉटल में आएगा तो बहुत अच्छा लगेगा। लिक्विड वगैरह भी स्टोर कर सकते हो। तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी ये सेट। इसमें राइस वगैरह भी आप स्टोर कर सकते हो। तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है और छोटी बड़ी साइज़ में ये कंटेनर मिल जाएगा आपको। और इसकी बॉडी पूरी की पूरी Transparent तरह की भी आती है, एक के ऊपर एक सेट करके भी आप इसे रख सकते हो और इस तरह से बाजू बाजू में भी इसे सेट किया जा सकता है और इसे साफ करना भी आसान है। फ्रीज में इस तरह से आप स्टोर कर सकते हो। अब अगली आइटम है ये किचन रैक है। ये टेप के ऊपर आप इसे एडजस्ट करके रख सकते हो। कुछ भी आपने बर्तन वगैरह धोया हो अगर तो इसमें सेट किया जा सकता है। पानी वगैरह डायरेक्ट ही सिंक में आएगा। इसके बाद नेक्स्ट है ये छोटू सा सिंक रैक, जिस पर आराम से आप चॉपर वगैरह हो तो एडजस्ट किया जा सकता है। इसके बाद साइड्स में इस तरह से हुक लगा के स्पैचुला वगैरह भी रख सकते हो, डिश वगैरह या फिर पानी के बड़े बड़े केरबे भी इसमें इस तरह से एडजस्ट करके रखा जा सकता है। तो ये भी काफ़ी अच्छा लगा। मेटल का बना हुआ है, कहीं भी आप इसे फोल्ड कर कर ले जा सकते हो अपने साथ। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। ऐसी ही वीडियो मेरे चैनल पर रोज़ आती रहती है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए good bye friends, thank you for watching.